दोस्तों अगर आप भी अपने फ़ोन के स्टोरेज से बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि भाई मैं अपने फ़ोन में ज़्यादा एप्लीकेशन भी रखता हूं, ज़्यादा वीडियो फोटो कुछ भी रखता हूं, फिर भी जो मेरे फ़ोन का स्टोरेज है बार बार जल्दी फुल हो जाता है, तो इस video में मैं आपको आपके फ़ोन के अंदर ही कुछ ऐसे hidden settings के बारे में बताने वाला हूं जिसका इस्तेमाल करने के बाद आप अपने फ़ोन के स्टोरेज को पूरा का पूरा खाली कर सकते हैं। सिर्फ आपको अपने फ़ोन के अंदर तीन सेटिंग्स करना है, उसके बाद जो आपके फ़ोन का स्टोरेज है ना पूरा का पूरा खाली हो जाएगा। अगर आपके फ़ोन में चौंसठ जीबी स्टोरेज है या फिर एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज है तो आप अपने फोन के स्टोरेज को इंक्रीज भी कर सकते हैं, वो भी बिना कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का। वो भी मैं आपको लाइव प्रूफ दूंगा कि किस तरीके से आप अपने फोन के स्टोरेज को बढ़ा सकते हैं, यानी कि इंक्रीज कर सकते हैं। उसके लिए आपको अपने फोन के अंदर कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। तो सेटिंग्स कौन सा, उसे कैसे यूज करना है, तो video को जरा सा भी स्किप नहीं कीजिएगा। तो चलिए उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं। उससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और video को एक लाइक कर दें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हैं video को स्टार्ट। मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं tech Shivam Soni YouTube channel. तो चलिए दोस्तों उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं कि किस तरीके से आप अपने फोन के स्टोरेज को खाली कर सकते हैं और आप अपने फोन के स्टोरेज को इंक्रीज भी कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे फर्स्ट सेटिंग्स के बारे में। तो यहाँ पर आपने एक चीज नोटिस किया होगा कि हम अपने फोन में पचास साठ एप्लीकेशन रखते हैं, हर कोई अपने फोन में रखता है, लेकिन एप्लीकेशन का जो साइज होता है वो होता है चालीस एमबी या फिर पचास एमबी, लेकिन जो स्टोरेज वो कंज्यूम करता है वो करता है चार सौ एमबी, पांच सौ एमबी, एक जीबी, दो जीबी, ऐसे आपके फोन का स्टोरेज वो कंज्यूम कर कर बैठता है। जैसे कि यहां पर मैं आपको दिखाता हूं, जैसे कि मेरे फोन में यूट्यूब हो गया, ठीक है। तो यहां पर आपको करना क्या है, डायरेक्टली आपको यूट्यूब पर होल्ड करना है, ठीक है। यूट्यूब पर होल्ड करने के बाद ऊपर में आपको ऐप इन्फो का ऑप्शन आएगा, तो डायरेक्टली आपको ऐप इन्फो पर टैप करना है, ठीक है। और ऐप इन्फो पर टैप करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सबसे ऊपर में आपको स्टोरेज के नाम से, यहाँ पर आप देख सकते हैं डायरेक्टली आपको स्टोरेज के अंदर जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो मेरे ऐप का साइज है वो है तीन सौ नौ एमबी, लेकिन जो यहाँ पर जो हमारे फोन का स्टोरेज ये कंज्यूम किया है टू पॉइंट अठारह जीबी, यानी कि आप समझ सकते हैं कि हमारे फोन का स्टोरेज कहाँ कंज्यूम होता है। आपके फोन में जितने भी एप्लीकेशन है ना, सभी एप्लीकेशन बेकार में ही आपके स्टोरेज को कंज्यूम करके रखते हैं। तो यहाँ पर आप उसे खाली करेंगे, वो कैसे करेंगे तो थोड़ा ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो नीचे में आपको एक ऑप्शन मिलेगा कैच के नाम से, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना एमबी ये हमारे फोन का स्टोरेज कंज्यूम किया है, सेवन हंड्रेड नाइन्टी सेवन एमबी। यानी कि आप समझ सकते हैं कि अगर एक एप्लीकेशन एक जीबी दो जीबी हमारे फोन का स्टोरेज कंज्यूम करेगा तो हमारे स्टोरेज बहुत जल्दी फुल होगा ही। तो यहां पर आपको इसे खाली करने के लिए क्या करना होगा, नीचे आपको एक ऑप्शन मिलता है जिसका नाम होता है क्लियर डेटा का। डायरेक्टली आपको क्लियर डेटा पे प्रेस करना है। यहां पर आपको क्लियर ऑल डेटा नहीं करना है, यहां पर आपको करना है क्लियर कैच, ठीक है। डायरेक्टली आपको क्लियर कैच पर टैप करना है और यहां से आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं कि जो मेरे फोन का कैच है वो बिल्कुल खाली हो चुका है। पहले कितना था सेवन हंड्रेड नाइनटी सेवन, लेकिन अब हो चुका है जीरो बी, यानी कि आप समझ सकते हैं कि जो मेरे फोन का स्टोरेज है कितना ज्यादा खाली हो गया है, क्योंकि हमारे फोन में जितने भी एप्लीकेशन होते हैं ना वो हमारे फोन के स्टोरेज को बेकार में ही कंज्यूम करके रखते हैं। क्लियर कैच करने के बाद आपके फोन से कुछ भी डिलीट नहीं होगा, ना ही आपका फोटो डिलीट होगा, ना ही एप्लीकेशन, ना ही कुछ ही आपके फोन से डिलीट होगा।
आपको यहाँ पर क्लियर ऑल डेटा नहीं करना है, आपको यहाँ पर क्लियर कैच करना है, ठीक है। ध्यान से यहाँ पर कीजिएगा। अब यहाँ पर हम बात करेंगे सेकेंड सेटिंग्स के बारे में, जिसे इस्तेमाल करने के बाद आप अपने फोन के स्टोरेज को बहुत ज्यादा खाली कर सकते हैं, या कहिए तो आप अपने फोन के स्टोरेज को इंक्रीज कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, डायरेक्टली हम मिनिमाइज करते हैं, अपने फोन के होम स्क्रीन पे आते हैं, ठीक है। होम स्क्रीन पे आने के बाद यहाँ पर आपको करना क्या है, डायरेक्टली आपको अपने फोन के सेटिंग्स के अंदर आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन किया तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होता है एडिशनल सेटिंग्स। यहाँ पर आप देख सकते हैं डायरेक्टली आपको एडिशनल सेटिंग्स के अंदर आना है। यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होता है डेवलपर ऑप्शन। ये हमारे फोन के अंदर हिडन होता है। ये आपको देखने को मिलेगा कैसे, तो आपको अपने फोन के सेटिंग्स के अंदर जाना है, अबाउट फोन के अंदर जाना है और बिल्ड नंबर पर सात बार टैप करना है। उसके बाद आपके फोन में ये डेवलपर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और इसी के अंदर आपको बहुत सारे सेटिंग देखने को मिल जाएंगे जो कि आपके फोन के कई प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगा। मैंने, मैंने चैनल में भी बहुत सारे वीडियो बनाए हैं डेवलपर ऑप्शन के बारे में, तो आप विजिट कीजिए और अपने फोन के कई प्रॉब्लम को सॉल्व भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको करना क्या है, थोड़ा यहाँ पर स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, थोड़ा ऑन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होता है, थोड़ा और नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं force allow app to write on external storage. यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारे फोन के अंदर बंद रहता है, लेकिन ये हमारे फोन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग्स है। अगर आप अपने फोन में इसे ऑन कर देते हैं तो लाइफ में आपका जो स्टोरेज है कहीं भी फुल नहीं होगा। ये आपके फोन में कैसे वर्क करेगा, सबसे पहले हम इसके बारे में बात कर लेते हैं। जैसे कि हमारे फोन में एक ऑप्शन आता है चिप लगाने का, जिसे हम मेमोरी कार्ड कहते हैं, जो कि हम अब नहीं लगाते हैं क्योंकि हमारे फोन में स्टोरेज इतना ज्यादा मिल रहा है कि हम मेमोरी कार्ड लगाते ही नहीं है। लेकिन जिनके फोन में स्टोरेज कम है, जैसे कि चौसठ जीबी मिलता है, चौरासी जीबी मिलता है, ऐसे उनके फोन में स्टोरेज मिलता है तो वो बहुत जल्दी कंज्यूम होता है और आपके फोन का स्टोरेज बहुत जल्दी भर जाता है। लेकिन यहाँ पर आपको करना क्या है, इस सेटिंग्स को आपको यहाँ से ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद आपके फोन में जो मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन आता है वहां पर सिर्फ आपको एक मेमोरी कार्ड लगाना है, ठीक है। मेमोरी कार्ड लगाने के बाद आपको इस सेटिंग्स को ऑन कर देना है। उसके बाद आप अपने फोन में कुछ भी डाउनलोड कीजिएगा तो वो डायरेक्टली आपके फोन के मेमोरी कार्ड में जाएगा। आप कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं, कोई भी गेम डाउनलोड करते हैं, वीडियो, फोटो, ऑडियो कुछ भी आप डाउनलोड करते हैं तो डायरेक्टली आपके फोन के मेमोरी कार्ड में जाएगा और आपके जो फोन का स्टोरेज है कहीं भी भरेगा नहीं, पूरा का पूरा आपके फोन का जो स्टोरेज है वो खाली रहेगा। ये हमारे फोन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग्स है जो कि हमारे लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल है। तो आप अपने फोन में इस सेटिंग्स को जरूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपके फोन में स्टोरेज कम है या फिर बहुत जल्दी जल्दी आपके फोन का स्टोरेज भर जाता है तो इस सेटिंग्स को आप अपने फोन में ऑन कर लीजिए। उसके बाद आपका जो स्टोरेज है लाइफ में कहीं भी फुल नहीं होगा। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग्स के बारे में, थर्ड सेटिंग्स के बारे में, जिससे कि आप अपने फोन के स्टोरेज को इंक्रीज कर सकते हैं, यानी कि बढ़ा सकते हैं। ये हमारे फोन में वर्चुअल स्टोरेज रहता है, जैसे कि हमारे फोन में वर्चुअल रैम होता है ना, वैसे ही हमारे फोन में वर्चुअल स्टोरेज रहता है, लेकिन ये हमारे फोन में हिडन रहता है। बहुत लोगों को भी इसके बारे में पता नहीं है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, डायरेक्टली यहाँ पर हमारे फोन में एक फाइल होता है जिसका नाम होता है गूगल, हम सभी के फोन के अंदर होता है। डायरेक्टली अगर आप इस पर टैप करते हैं तो यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन देखने को मिलेगा जो कि गूगल से रिकमेंडेड रहता है, ड्राइव, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हम सभी के फोन के अंदर होता है, लेकिन इसके अंदर क्या होता है ये बहुत लोगों को अभी तक पता नहीं है। तो डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है, ठीक है। टैप करने के बाद ये कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे फोन में कुछ वीडियो है, ऑडियो है, ये सारे सारे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर कुछ मूवी भी है, यहाँ पर देख सकते हैं दो जीबी तीन जीबी का मूवी है, एक मूवी दो तीन जीबी का है, जो कि मेरे फोन का स्टोरेज जरा सा भी ये कंज्यूम नहीं करता है। तो वो कैसे होगा, तो यहाँ पर आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ऊपर में आपको एक थ्री लाइन का ऑप्शन मिलेगा, डायरेक्टली आपको थ्री लाइन पर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज के नाम से, यहाँ पर आप देख सकते हैं डायरेक्टली आपको स्टोरेज पर टैप करना है। स्टोरेज पर टैप करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे फोन में जो स्टोरेज है वो पंद्रह जीबी एक्स्ट्रा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके फोन में भी ये दिया हुआ है, लेकिन आप इसे यूज नहीं करते हैं। अगर आप अपने फोन में इसे यूज कीजिएगा ना तो आपके फोन का जो स्टोरेज है कहीं भी फुल नहीं होगा। तो मैंने अपने फोन में दस जीबी यानी कि ग्यारह जीबी में अपने फोन के स्टोरेज को यहाँ पर यूज किया हूँ। बाकी पंद्रह जीबी यहाँ पर देख सकते हैं मेरे फोन में स्टोरेज मिला है और चार जीबी यहाँ पर खाली है। यहाँ पर आपको इसे यूज कैसे करना है मैं पहले ये मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर डायरेक्टली आपको करना क्या है, आपको अपने फोन के जो ड्राइव है उसमें आपको अपना ईमेल डालना है, ठीक है। ईमेल डालने के बाद आप अपने फोन में कोई भी मूवी डाउनलोड करते हैं, फोटो डाउनलोड करते हैं, कुछ भी डाउनलोड करते हैं, तो वहां पर आपको ड्राइव का ऑप्शन मिलता है डाउनलोड करने का, डाउनलोड करने वक्त, ठीक है। तो वहीं पर आपको ड्राइव पर टैप करना है। उसके बाद आपके फोन में जितने भी मूवी है, फोटो है, ऑडियो है, सारा यहाँ पर आपके फोन में ड्राइव में आ जाएगा। आपके फोन का स्टोरेज जरा सा भी ये कंज्यूम नहीं करेगा। अगर आपको फोन का स्टोरेज और भी ज्यादा बढ़ाना है, जैसे कि ड्राइव का जो स्टोरेज है इसे और भी ज्यादा आपको इंक्रीज करना है, जैसे कि बढ़ाना है, तो उसका भी यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है। वो कैसे यहाँ पर इंक्रीज होगा थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर ऊपर में आपको गेट स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ परचेज भी करना पड़ता है, जैसे कि आप अगर स्टोरेज लेते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ परचेज करना पड़ता है। जैसे कि अगर आप सौ जीबी लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको पैंतीस रुपया परचेज करना होगा। दो सौ जीबी लेना चाहते हैं तो यहाँ पर बावन रुपया परचेज करना होगा। अगर टू टीबी लेते हैं टीबी तो यहाँ पर एक सौ बासठ रुपया आपको परचेज करना पड़ेगा। लेकिन ये जो वैलिड होता है सिर्फ एक मंथ के लिए वैलिड होता है। यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि कोई आपके पास इंपॉर्टेंट फोटो है, वीडियो है जो कि ज्यादा जीबी का है, तो यहाँ पर इसे आप यूज कर सकते हैं। उसके बाद एक महीना बाद आपका जो नॉर्मल स्टोरेज था पंद्रह जीबी जो आपको फ्री मिलता है वही आपके ड्राइव में रह जाएगा, क्योंकि हम जो पंद्रह जीबी है ना वो हमारे फोन में फ्री मिलता है। आप इसे यूज कर सकते हैं अगर आपके फोन में स्टोरेज कम है। ये हमारे फोन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग्स है और इसके बारे में बहुत लोगों को अभी तक पता नहीं है कि ड्राइव के अंदर हमें स्टोरेज भी मिलता है यूज करने के लिए। तो ये तीन सेटिंग से आप अपने फोन के स्टोरेज को खाली कर सकते हैं और इंक्रीज भी कर सकते हैं। तो I hope कि आपके लिए वीडियो बहुत ज्यादा यूजफुल साबित हो। तो वीडियो को लाइक कर दे, सभी दोस्तों के पास शेयर कर दे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।